युवा खिलाडियों की छिपे हुई प्रतिभाओं को निखारने के उदेश से शिमला के BCS थित एग्मा इंटरनेशनल पब्लिक स्कूल में क्रिकेट अकाडमी की शुरुवात की गई है राइजिंग टैलेंट क्रिकेट अकाडमी का शुभारम HPCA के जिला अध्यक्ष सुरेंदर ठाकुर ने किया शिमला के BCS थित एग्मा इंटरनेशनल पब्लिक स्कूल में एक निजी क्रिकेट अकाडमी खोली गई है इस क्रिकेट अकाडमी का शुभारम हिमाचल प्रदेश क्रिकेट अध्यक्ष सुरेंदर ठाकुर ने किया इस मौके पर सुरेंदर ठाकुर ने कहा कि ये शिमला की एक मात्र निजी अकाडमी है जहां युआ अपनी प्रतिभा को और अधिक निखार पाएंगे और निश्चित तोर पर क्रिकेट जगत में अपनी पहचान बना सकेंगे सुरिंदर ठाकु ने अकैडमी के इस प्रियास की सरहना की और अकैडमी के संजालकों को अपनी शुब कामनाई दी उन्होंने कहा कि एकैडमी में बच्चों को अपनी क्रिकेट प्रतिभा को निखानने का मौका मिलेगा इस दोरान उन्होंने कहा कि HPCA की तरफ से स्कूल में खोले गई एकैडमी के लिए हर संभव सहायता प्रदान करवाई जाएगी मैं सबसे पहले तो बहुत बहुत बदाई देने जाता हूँ एकडमा इंटरनेशनल स्कूल को कि इनोना है रिशब चवान जो हमारे अंडर नाइंटीन के भीतरी इन खनाडी रह चुके ऑपनिंग बैसमें रह चुके और इनकी कैप्टिंसी है के अंडरम ने दो चैंपिंशिप जीती है स्टेट चैंपिंशिप तो इनको यहां पर पर मिशन दी है तू स्टार्ट करिक्ट अकैडमी और बहुत सरानी है बात है क्योंकि शंबला में ग्राउंड्स की बहुत कमी है और जो भी ग्राउंड्स है वो स्कूल के पास से वेलेबल है और मैं रिशब च्वान और स्कूल की मैनेजमेंट अगमा इंटरनाशनल की मैनेजमेंट तुरी फैकल्टी को बहुत बहुत बदाई देने चाहता हूं और हम पुरी उमीद है कि छोटे-छोटे बच्चे जो आखड़े हैं एज ग्रूप एकेडमी के संचालक रिशब चुहान ने कहा कि इस एकेडमी में युवाओं को अपनी प्रतेभा को निखारने का मौका मिलेगा इसका उदेश्य है कि हम चोटे बच्चों को और यंग जो टैलेंट है हमारा प्लेयर्स का क्रिकेट में उसको जागर करें और इजागर करें के देश और प्रदेश में वो क्रिकेट में नाम रोशन करें और इसी के साथ हमने ये एकेडमी का इनॉबरेशन आज रखाए ब्यूरो रिपोर्ट सिटी चैनल शिमला